सर्दियाँ आते ही ना ना बच्चों के सुबह का मन होता है स्कूल जाने के लिए, ना हम मम्मियों का होता है। और स्पेशली जब न्यू ईयर और क्रिसमस की छुट्टियाँ ख़त्म हुई हो, क्योंकि क्या होता है ना रोज़ रोज़ डेली एक रूटीन बन जाता है तो सुबह उठने में ना बहुत दिक्कत होती है। तो हे अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आप लोगों से ना दो बहुत ही सिंपल और डिलीशियस रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे अगर आप अपने बच्चों को Lunchbox में देंगे ना तो वो बहुत इनकरेज भी होगा और फटाफट स्कूल जाने के लिए भी रेडी हो जाएंगे। तो अभी बज रहे हैं सुबह के पौने सात और मैं आ गई हूँ किचन में। तो यहाँ आज मैं बनाने वाली हूँ एकदम डिलीशियस चटपटी सी आलू frankie, या इसे आप ना आलू रोल भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ओनियन और कैप्सिकम को ना एकदम बारीक बारीक चॉप कर लिया है, दो आलू उबाल लिए हैं, बस इतना ही इसमें सामान लगने वाला है, थोड़े बहुत केचप लगेंगे। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। कढ़ाई में मैंने गरम कर लिया है एक बड़ा चम्मच तेल, जिसे मैंने प्याज को ऐड कर दिया है। प्याज को ब्राउन नहीं करना है, बहुत भूनना नहीं है, बिल्कुल फटाफट से ना ये आलू frankie roll बनकर तैयार हो जाएगा। तो मैंने ऐड कर दी है आधी शिमला मिर्च, आधी शिमला मिर्च ली थी मैंने और जिसे बारीक बारीक काट दिया था। दोनों को हमने ना अच्छी तरह से सौटे कर लेना है। बस ढक्कन लगा के ना सिर्फ एक ही मिनट तक हम इसे भूनेंगे, हमने इसे पकाना नहीं है और बहुत ज़्यादा गलाना नहीं, क्योंकि उससे ना एक क्रंच नहीं आएगा जो अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। अब एक मिनट सौटे करने के बाद मैंने डाल दिया हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्ची मैंने ऐड करी है। तो मैं ना रेड चिली पाउडर थोड़ा सा कम ही इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि ये ना मैं अपने बेटे के लिए बना रही हूँ ना, इसलिए अगर आप बड़ों के लिए बना रहे हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिए, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं डाल दूँगी दो उबले हुए आलू। तो आलू को ना मैंने रात में ही बॉईल कर लिया था। अगर आप चाहें तो सुबह तुरंत बॉईल कर सकते हैं, पर मैं रात में ही कर लेती हूँ, क्योंकि क्या होता है सुबह ना थोड़ी सी हड़बड़ हो जाती है, ठीक है। तो अब मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है एक टेबलस्पून शेज़वान केचप और साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ टोमेटो केचप और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी ऑरिगेनो मिक्सड अप सीजनिंग होती है ना, जो हम पिज़्ज़ा वगैरह में खाते हैं, बस वही। इससे ना इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा, बहुत ही डिलीशियस बनेगा ये आलू मसाला। आप इसे ना ब्रेड के साथ या बन के साथ भी आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। तो देखिए बिल्कुल झटपट से दो तीन मिनट में ये तैयार है, बहुत ही डिलीशियस आलू मसाला हमारी frankie के लिए। अब चलिए जल्दी से रोटी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैं नॉर्मल चपाती बेली थी, जो रोटी हम खाते हैं ना बस वही। पराठा वगैरह भी आप दे सकते हैं, या तो आप लच्छा पराठा बना सकते हैं, उसके साथ भी ये बहुत अच्छे लगते हैं ये रोल। तो अलट पलट करके ना तेल डाल के हमें इसे दोनों साइड से अच्छे से ब्राउन होने तक सेक लेना है, ठीक है। तो चलिए अब असेंबल करते हैं हम हमारी frankie को। तो मैंने दो रोटियां बना ली थी। अब मैं इस चपाती में लगा रही हूँ थोड़ा सा टोमेटो केचप। इसे इस तरह से स्प्रेड कर देंगे। अगर आपके पास हरी चटनी हो ना तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी लगती है। तो सेंटर में हम रख देंगे हमारा बनाया हुआ एकदम चटपटा सा आलू मसाला और उसके ऊपर मैं डाल दूँगी थोड़ा सा शेज़वान केचप, थोड़ी सी शेज़वान चटनी, हल्की सी स्पाइसनेस बढ़ाने के लिए।
और थोड़े बारीक कटे हुए एकदम स्लाइस्ड अनियन जो होते हैं ना, वो मैं डाल दूँगी। और इसके साथ ही मैं यहाँ पे डाल दूँगी बारीक कटी हुई पत्ता गोभी, जो कैबेज होती है ना, वही आप चाहे तो और भी चीज़ें डाल सकते हैं, जैसे गाजर हो गई या ककड़ी हो गए, बहुत सारे वेजिटेबल इस रोल में ऐड कर सकते हैं। ऊपर से मैंने डाल दिया था थोड़ा सा मेयोनीज़, जिससे इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा, क्योंकि बच्चों को ना इस तरह की चीज़ मेयोनीज़ वाली चीज़ें ना बहुत पसंद आती है। तो मैंने दूसरा भी रोल वो भी असेंबल कर दिया है। तो चलिए बिल्कुल झटपट से मिनटों में हमारा ये बहुत ही डिलीशियस सा आलू frankie तैयार है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, टेम्पटिंग लग रहा है। तो अगर इस तरह का कुछ टिफ़िन हम बच्चों को देते हैं ना तो बच्चों को ना बहुत अच्छा लगता है और वो थोड़ा मोटिवेट भी हो जाते हैं स्कूल जाने के लिए, एक्साइटेड हो जाते हैं अच्छा टिफ़िन सुन के। तो यहाँ पर मेरा टिफ़िन तो एकदम तैयार था और हम भी रेडी हो गया था। तो मैंने वाटर बॉटल भी भर दी थी, उसके बैग में भी सब कुछ रख दिया था और देख सकते हैं आप उसकी वैन आ गई है और वो एकदम रेडी है माशाअल्लाह। और चलिए, तो जब अरहम चला जाता है ना तो उसके बाद ना सबसे पहला मेरा एक काम होता है, मैं अपने लिए गरम गरम अदरक वाली चाय बना के पीती हूँ, क्योंकि ठंडियों में ना अदरक वाली चाय बहुत अच्छी लगती है। और टिफ़िन बनाने के हड़बड़ में ना मैं कुछ खाती भी नहीं हूँ, तो उसके बाद ना इत्मीनान से बैठकर मैं चाय वगैरह ले लेती हूँ। और उसके बाद मैंने किचन वगैरह क्लीन कर लिया था। तो उसके बाद मैं लंच में बनाने वाली हूँ पत्ता गोभी की सब्ज़ी हरे मटर के साथ, बहुत अच्छी बनती, बहुत सिंपल रेसिपी है, झटपट से बन जाएगी। उसके लिए मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम पत्ता गोभी ली थी, जिसे स्लाइस्ड बारीक काट लिया था और उसमें थोड़ा पानी भर दिया था। इतना पानी डालना है कि पत्ता गोभी आपकी अच्छी तरह से भीग जाए। फिर सॉल्ट डालकर इसे 10 से 15 मिनट के लिए आप छोड़ दें। इसके बाद ना ये वाला पानी फेंक के एक और पानी से आप धो लीजिए, ताकि जो भी थोड़े बहुत छोटे छोटे वॉर्म्स होते हैं ना पत्ता गोभी से वो निकल जाए, ठीक है। तो जब तक पत्ता गोभी हमारी भीग रही है, एक कढ़ाई मैंने तेल गरम कर लिया, उसमें डाला ज़ीरा और एक मीडियम साइज़ का आलू इस तरह से बॉक्स शेप में काट के डाल दिया। हाफ कप मैंने यहाँ पे हरे मटर लिए हैं, क्योंकि ठंडी के सीज़न में ना हरे मटर वाली पत्ता गोभी बहुत अच्छी लगती है। और तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, उससे भी मैंने बारीक काट के डाल दिया था। फिर मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर वन टीस्पून और वन टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून मैंने यहाँ पर लिया है गरम मसाला। तो और नमक डाल दीजिए आप अपने स्वादानुसार। इन सब चीज़ों को ना अच्छे तरह से कर लीजिए आप मिक्स। बस ज़्यादा हमने इन सबको नहीं पकाना है, हम फटाफट से सारे मसाले डाल देंगे। और देखिए पत्ता गोभी कितनी डिलीशियस बनती है। इसके बाद मैं डाल दूँगी यहाँ पे वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। तो सिर्फ एक चम्मच, एक छोटा चम्मच डालिए आप, ज़्यादा नहीं डालें क्योंकि पत्ता गोभी की सब्ज़ी में ना ज़्यादा मसाले अच्छे नहीं लगते। और आप चाहें तो थोड़ी बारीक कटी हुई प्याज भी डाल सकते हैं, पर मैं ऐसे ही बनाती हूँ। बहुत सिंपल सी रेसिपी है ये, पर बहुत स्वादिष्ट बन के तैयार होती है। और मैंने साथ ही साथ डाल दिया दो टेबल स्पून के करीब रेड चिली पाउडर। तो थोड़ा स्पाइसी ये सब्ज़ी अच्छी लगती, फीकी फीकी ना बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, तो रेड चिली पाउडर भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। तो बस एक ही मिनट हमने इन सारे मसालों को भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। और जैसे एक मिनट हो जाएगा ना, हम यहाँ पे हमारी कटी हुई पत्ता गोभी जो है ना वो यहाँ पर ऐड कर देंगे और इन सबको कर देंगे हम अच्छे से मिक्स। तो इस स्टेज पे ना आप ध्यान रखिए, जो गैस की फ्लेम है ना आप मीडियम टू फुल रखिए, क्योंकि पत्ता गोभी का पानी छूटता है तो टेंशन मत लीजिए, पत्ता गोभी तले से चिपकेगी नहीं और जलेगी भी नहीं। तो दो से तीन मिनट तक फुल फ्लेम में भूनने के बाद ना आप इसे लो टू मीडियम फ्लेम में ही पकाएँ करीबन चार से पाँच मिनट तक। और चार से पाँच मिनट के बाद ना आप ना आँच को एकदम धीमी कर दीजिए और धीमी आँच में ना इसे आठ से दस मिनट तक अच्छे से पकाएँ। तो इतने देर में ना पत्ता गोभी बहुत अच्छे से पक जाती है। तो हमारे घर तो सब थोड़ी गली हुई पत्ता गोभी ही पसंद करते हैं, मतलब अच्छे से कुक हो। अगर आपके यहाँ थोड़ी सी क्रंची वाली पत्ता गोभी पसंद करते ना तो आप ना थोड़े कम समय के लिए पका लीजिए। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया बारीक काट के मैं यहाँ पर डाल दूँगी और देख सकते हैं चार से पाँच मिनट हो गए थे। तो आप देख लीजिए कितनी श्रिंक हो गई है, बहुत कम हो गई है। जब हम मिलाते ना तो लगता है बहुत सारी है, पर बाद में श्रिंक हो गया ना आप देख सकते हैं इसकी क्वांटिटी कितनी कम हो जाती है। तो अब मैं ना अगेन इसे ढक के रख दूँगी, क्योंकि अभी ना थोड़ी गली नहीं थी, मतलब आलू भी ठीक से गला नहीं था, पर तीन से चार मिनट में ना बहुत अच्छे से सब्ज़ी पक जाएगी। तो हम ढक देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, तीन से चार मिनट हो चुके हैं, तेल भी कितने अच्छे तरह से छूट चुका है, हमारी पत्ता गोभी बन के एकदम रेडी, एकदम तैयार। तो कैसी लगी आपको मेरी आज की दोनों रेसिपी, लंच रेसिपी और टिफ़िन रेसिपी, मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए और प्लीज़ ये दोनों रेसिपियों को ट्राई कीजिए और कैसी लगी कमेंट में बताइए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है आता है ना तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले रेसिपी और व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफिज़।